नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है राहुल यादव और आप सभी का स्वागत है invest right की एक नई वीडियो में। दोस्तों, बहुत ही एक इंपॉर्टेंट न्यूज़ मैं आप लोगों के साथ आज की वीडियो में शेयर करने वाला हूं। एक बहुत ही इंपॉर्टेंट आर्टिकल मैंने देखा है, अभी एक बहुत ही फेमस न्यूज़पेपर में ये आर्टिकल आया है, तो आप लोगों के साथ भी शेयर मैं इसको ज़रूर करना चाहूँगा, क्योंकि देखिए अगर आप लोग इस वीडियो को देख रहे हैं तो कहीं ना कहीं आप भी एक इन्वेस्टर हैं, या तो इन्वेस्ट करना चाहते हैं या फिर आप इन्वेस्ट ऑलरेडी mutual funds में कर रहे हैं। इसलिए वीडियो हो जाती है आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव। वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा, मैं सभी चीज़ें बिल्कुल सिंपल भाषा में आपको समझाने की कोशिश करूंगा। इस आर्टिकल के बाद एक ऐसे mutual fund के बारे में भी हम लोग डिस्कस करेंगे जिसमें इक्विटी mutual funds के मुकाबले रिस्क बहुत कम है और रिटर्न्स भी काफ़ी बढ़िया हैं, और वो mutual funds किन लोगों के लिए अच्छे हो सकते हैं, ये सब कुछ आप आज की वीडियो में बहुत ही ध्यान से समझिएगा। चलिए शुरू करते हैं। देखिए, सबसे पहले अगर मैं आर्टिकल की बात करूं, देखिए AMFI के जो आंकड़े हैं उसमें यह दिखाया गया है कि 23,332 करोड़ रुपए अभी तक sip में जो योगदान है वो 24 जुलाई में 23,332 करोड़ के जो है उच्चतम स्तर पर है। तो जो निवेश है mutual fund में बहुत ही तेज़ी से बढ़ रहा है, जबकि देश में आप देख सकते हैं sip के है जो कुल खाते हैं वो 9.33 करोड़ से भी ज़्यादा हो गए हैं, यानी कि 9 करोड़ 33 लाख से ज़्यादा खाते अब sip के हो गए हैं। तो कितनी बड़ी मात्रा में लोग अब sip में निवेश करने लगे। देखिए, धीरे-धीरे जागरूकता बढ़ती जा रही है लोगों में और वो निवेश कर रहे हैं। देखिए, आज से अगर मैं 4-5 साल पहले की बात करूं तो उतने ज़्यादा मतलब लोग पैसा निवेश नहीं करते थे mutual fund में, बहुत ज़्यादा जानकारियाँ भी लोगों को नहीं थी। इसमें देखिए, सेबी कुछ भी कहे, AMFI कुछ भी कहे, mutual fund सही है, ये सब तो लोग विज्ञापन देखते ही हैं। लेकिन देखिए, कहीं ना कहीं इसमें इन्फ्लुएंसर का बहुत बड़ा हाथ हमें देखने को मिलता है, यूट्यूब का इसमें बहुत बड़ा एक सहारा देखने को मिलता है कि जिससे लोगों को जानकारियाँ मिली हैं। अब जैसे देखिए, मैं भी एक mutual fund के बारे में आप लोगों को बताता हूं तो हो सकता है कि मेरी वीडियोस देखने से भी कुछ लोग बिल्कुल जागरूक हुए हैं और उन्होंने निवेश किया हो। इसी तरह से कहीं ना कहीं देखिए यूट्यूब के भी सहारे से लोगों ने इन्वेस्ट करना शुरू किया है, देखा है लोगों ने, समझा है इन चीज़ों को। तो जैसे भी है, लेकिन investment mutual fund में अब बहुत ज़्यादा होने लगा है, लोग जागरूक बहुत हो रहे हैं और sip के थ्रू तो सबसे ज़्यादा निवेश लोग करने लगे हैं। देखिए, यूनियन mutual fund के सीईओ मधु नायर से यहाँ कुछ टॉपिक्स पर बात की गई थी, वही मैं आप लोगों के साथ अब शेयर कर रहा हूँ। देखिए, आप इसमें देख सकते हैं, सवाल इनसे किया गया था कि अभी कुछ ही दिन पहले mutual fund में जो निवेश है AMFI के आंकड़े आए, बीते जुलाई में इस इंडस्ट्री का AUM पैंसठ लाख करोड़ के करीब पहुंच गया है। अगले आने वाले सालों में हम इसे कहां तक देख सकते हैं? पैंसठ लाख करोड़ का टोटल investment अभी तक हो गया है mutual fund में, तो ये बहुत ज़्यादा हो रहा है, बहुत ज़्यादा पैसा लोग निवेश कर रहे हैं। अभी बात यह है कि आगे कहाँ तक जा सकता है। तो देखिए, इस पर उनसे बात हुई तो उन्होंने बताया है, आप थोड़ा मैं इसको जूम कर देता हूँ, देख सकते हैं।
पूरी बातें तो हम लोग नहीं डिस्कस करेंगे, थोड़ा सा मेन मेन पॉइंट्स पर ही बात करेंगे। देखिए, अगर मोटे तौर पर बात करें, अगले सात से दस साल में यह इंडस्ट्री 140 लाख करोड़ से 200 लाख करोड़ रुपए के आसपास पहुँच सकती है। ऐसा अनुमान है कि अगर इसी तेजी से पैसा इन्वेस्ट होता रहा तो 200 लाख करोड़ रुपए तक भी ये इंडस्ट्री जा सकती है, क्योंकि इक्विटी mutual funds में लोग, लोगों का जो भरोसा है वो बढ़ता जा रहा है, पैसा धीरे धीरे लोग इन्वेस्ट करते जा रहे हैं। देखिए, sip एक ऐसा माध्यम है जिसमें कि हर एक कैटेगरी के आदमी निवेश कर सकते हैं। आपकी सैलरी पंद्रह हज़ार है या आपकी सैलरी डेढ़ लाख है, इसमें हर कैटेगरी का निवेशक है। चाहे कोई एक हज़ार रुपये की sip कर रहा है, चाहे कोई दस हज़ार की sip कर रहा है, लेकिन sip वाकई लोग बहुत ज़्यादा अब कर रहे हैं। क्योंकि निवेश भी लोग क्यों कर रहे हैं? क्योंकि कंपाउंडिंग इसमें मिल रही है, साथ ही साथ जो रिटर्न्स हैं वो बहुत बेहतरीन mutual funds में देखने को मिल रहे हैं। देखिए, अगर मैं अपनी फर्स्ट sip की बात करूं, जब मैंने sip स्टार्ट की थी आज से तकरीबन सात साल पहले मैंने investment स्टार्ट किया था, उस समय वाकई लोगों को इतने ज़्यादा इसमें जागरूक नहीं थे लोग। जब sip मैंने स्टार्ट करी थी, मैं अपने जो सराउंडिंग मेरे आसपास के अगर मैं लोगों की बात करूं तो बहुत ही कम लोगों ने उस समय investment किया हुआ था। लेकिन अगर मैं आज की बात करूं तो वाकई बहुत सारे ऐसे मुझे लोग मिलेंगे अपने आसपास जिन्होंने mutual fund में चाहे तो लमसम निवेश किया है, चाहे sip के थ्रू किया है, लेकिन कुछ ना कुछ निवेश किया हुआ ज़रूर है। अब देखिए, इसी बातचीत में यहाँ इनसे ये भी पूछा गया था कि अभी के टाइम में लोग निवेश ज़्यादा किन फंड्स में कर रहे हैं, तो इन्होंने बताया था कि आजकल hybrid funds की तरफ भी लोगों का फोकस काफ़ी बढ़ रहा है। जो लोग investment तो करना चाहते हैं लेकिन एक स्टेबिलिटी अपने रिटर्न्स में चाहते हैं कि मैं ऐसी जगह पैसे इन्वेस्ट करूंगा, mutual funds में ही करना चाहूँगा, लेकिन थोड़ी सी स्टेबिलिटी रहे, बहुत ज़्यादा रिस्क में मेरा पैसा ना इन्वेस्ट हो, तब ये hybrid mutual funds एक अच्छा ऑप्शन है लोगों के लिए, वहाँ निवेश वो कर सकते हैं और लोग इन्वेस्ट hybrid mutual funds में कर भी रहे हैं। अब hybrid mutual funds क्या होते हैं, कौन-कौन सी इसमें कैटेगरीज देखने को मिलती हैं और आपके लिए कौन सी बेहतर हो सकती है, उस पर बात करते हैं। देखिए, hybrid mutual funds, देखिए यहाँ मैंने hybrid mutual funds में वैसे तो बहुत सारी कैटेगरी है, मैंने तीन यहाँ पर कैटेगरी रखी है। Hybrid mutual fund में एक एग्रेसिव हाइब्रिड मैंने रखा है, कंजर्वेटिव हाइब्रिड मैंने रखा है और बैलेंस्ड एडवांटेज मैंने रखा है। सबसे पहले बात करते हैं दोस्तों अग्रेसिव hybrid fund की। देखिए, नाम से ही वैसे तो क्लियर है कि ये एग्रेसिव है, यानी कि ये थोड़ा सा ज़्यादा रिस्क लेगा मार्केट में। इसको समझते हैं। देखिए, up to 75% allocation in stocks, 75% तक ये पैसा स्टॉक्स में यानी कि शेयर मार्केट में निवेश कर सकता है। एटलीस्ट 25% एलोकेशन इन डेट, 25% पैसा ये डेट में रखेगा। 25% डेट का मतलब है कि जो गवर्नमेंट स्कीम्स हैं जहां आपके पैसे पर रिस्क नहीं रहेगा, वो पैसा ये 25% यहां रखेगा। देखिए, हाइब्रिड का मतलब ही यही है कि आप दोनों जगह पैसा निवेश कर रहे हैं, आप इक्विटी में भी निवेश कर रहे हैं यानी कि शेयर मार्केट में, और आप गवर्नमेंट की स्कीम्स में भी निवेश कर रहे हैं। दोनों का जो कॉम्बिनेशन है उसी को हम hybrid mutual funds कहते हैं। लेकिन किसमें आप कितना एलोकेशन रख रहे हैं वो डिपेंड करेगा कि आप कौन सी कैटेगरी में जा रहे हैं। जैसे कि एग्रेसिव hybrid थी तो यहाँ जो स्टॉक्स में investment है उसका पोर्शन ज़्यादा है, इसीलिए ये एग्रेसिव है। अगर आप देखें इस कैटेगरी के एवरेज रिटर्न्स, देखिए किसी पर्टिकुलर फंड के रिटर्न्स नहीं है, इस कैटेगरी में जितनी mutual fund स्कीम्स काम कर रही हैं उसका एक औसत रिटर्न 16.96% का हमें देखने को मिल रहा है। आगे बढ़ते हैं, देखिए अगला फंड आता है हमारा, अगली जो कैटेगरी आती है कंजर्वेटिव hybrid कैटेगरी आती है। पहली एग्रेसिव थी, अब हम कंजर्वेटिव की बात करेंगे। ये जस्ट उसके ऑपोजिट है, यानी कि एटलीस्ट 75% एलोकेशन इन डेट। जैसा कि आपने देखा था कि वहां 75% पैसा हमारा शेयर मार्केट में जा रहा था, यहाँ 75% पैसा हमारा गवर्नमेंट स्कीम्स में जाएगा, यानी कि इस पैसे पर बिल्कुल भी रिस्क नहीं होगा और 25% जो पैसा है वो हमारा शेयर मार्केट में जाएगा। तो यहाँ जो कॉम्बिनेशन है वो कुछ इस तरह से बन रहा है। एवरेज देखेंगे अगर आप कैटेगरी का तो यहाँ 9.88% है। बिल्कुल यहाँ रिटर्न्स घटेंगे। कारण क्या है? क्योंकि शेयर मार्केट में एलोकेशन बहुत कम है। जितना ज़्यादा पैसा स्टॉक्स में जाएगा उतने ही ज़्यादा रिटर्न्स मिलेंगे, उतना ही ज़्यादा रिस्क रहेगा। अब यहाँ 75% पैसा तो आपका गवर्नमेंट स्कीम्स में ही चला गया, तो यानी कि डेट में चला गया, तो यहाँ पर रिस्क आपका बहुत कम हो गया। अब रिस्क कम होने की वजह से यहाँ रिटर्न्स भी आपके घट गए। ये भी कैटेगरी का एवरेज रिटर्न है, लगभग 10% का रिटर्न हमें देखने को मिल रहा है। अगली कैटेगरी के बारे में बात करते हैं जो कि आती है डायनामिक एसेट एलोकेशन। देखिए नाम से ही आप थोड़ा समझ सकते हैं, ये डायनामिक एसेट एलोकेशन है, यानी कि यहाँ फंड मैनेजर को फ्लेक्सिबिलिटी है कि वो कितना पैसा किसमें रखते हैं, यानी कि वो पैसा स्टॉक्स में कितना रखते हैं और वो पैसा डेट में कितना रखते हैं। वो मार्केट कंडीशन को देखते हुए इसको चेंज कर सकते हैं। जैसा कि एग्रेसिव hybrid फंड में और कंजर्वेटिव hybrid फंड में कहीं ना कहीं फंड मैनेजर को एक जो है यहाँ पर दिया जाता है कि आप इससे ज़्यादा पैसा निवेश नहीं कर सकते। At least 75% allocation in debt है और मैक्स 25% एलोकेशन इन स्टॉक्स है। 25% से ज़्यादा पैसा फंड मैनेजर यहाँ कंजर्वेटिव hybrid फंड में स्टॉक्स में निवेश नहीं कर सकते। मैक्स है 25%, उससे ज़्यादा नहीं कर सकते। वहीं डायनामिक एसेट एलोकेशन में फंड मैनेजर को फ्लेक्सिबिलिटी दी गई है कि भैया आपकी मर्जी है, आप चाहें तो स्टॉक्स में कितना भी रख लें और आप चाहें तो गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ में यानी कि गवर्नमेंट स्कीम्स में डेट में आप कितना भी रख लें। तो यहाँ जो फ्लेक्सिबिलिटी फंड मैनेजर के पास है वो मार्केट कंडीशन को देखते हुए अपनी जो होल्डिंग्स हैं उनको स्विच कर सकते हैं। इस पर्टिकुलर कैटेगरी में अगर आप रिटर्न देखेंगे, औसत जो रिटर्न है वो 14.2% के हमें देखने को मिल रहे हैं। देखिए अग्रेसिव में रिटर्न सबसे ज़्यादा है क्योंकि वहाँ मैक्सिमम पैसा हमारा स्टॉक्स में जा रहा है, कंजर्वेटिव में बहुत कम है, लेकिन ये इन दोनों के बीच की एक कैटेगरी आपको मिल जाएगी। यहाँ फंड मैनेजर का डिसीजन है कि वो कहाँ हमारे पैसे को निवेश करते हैं और जो कैटेगरी का औसत रिटर्न है वो भी ठीक ठाक है, 14.2% का हमें देखने को मिल जाता है। तो ये तीन मेनली मैंने hybrid funds आपके सामने कैटेगरियां रखी है, आप अपने हिसाब से देख सकते हैं कि आपको कौन सी सूट कर रही है।
बाकी दोस्तों, अगर आप लोग चाहते हैं कि इन तीनों कैटेगरी में से कौन से जो फंड्स हैं, mutual funds हैं, वो बेहतर परफॉर्म कर रहे हैं, आप मुझे कमेंट कीजिएगा। तीनों कैटेगरी में से वे जिसके लिए भी आप कमेंट ज़्यादा मुझे आएंगे, मैं उसमें एक पर्टिकुलर एक mutual fund के ऊपर मैं एक स्पेशल वीडियो बना दूंगा कि इस mutual fund के रिटर्न्स बढ़िया हैं और किस तरह से इसने अपनी होल्डिंग्स बनाई हुई है, पास्ट रिटर्न्स कैसे मिले हैं, एलोकेशन कहाँ कहाँ रखा हुआ है, कौन से सेक्टर्स पर फोकस है, फुल डिटेल वीडियो आप लोगों के लिए बना दूंगा। तीनों में से जिस कैटेगरी पर भी सबसे ज़्यादा कमेंट्स लोग मुझे करेंगे। और दोस्तों, अगर मैं इस बारे में बात करूं, जैसा कि मैंने वीडियो के स्टार्टिंग में कहा था आप लोगों से कि कौन सी कैटेगरी आपके लिए बढ़िया हो सकती है, देखिए तीनों कैटेगरी अच्छी हैं, डिपेंड करेगा कि आपकी रिस्क tolerance क्या है। और देखिए मैक्सी जो मैक्सिमम जो लोग निवेश करते हैं hybrid funds में, जो swp प्लान लेते हैं, यानी कि जिसमें कि उनका पैसा थोड़ा सेफ साइड भी रहता है और उनको पर, एक परमानेंटली जो मंथली विड्रॉल वहाँ से मिलता रहे, तो ऐसे में जो hybrid mutual funds है इसमें ये काफ़ी हेल्पफुल होते हैं, क्योंकि यहाँ आपका कुछ पैसा गवर्नमेंट की स्कीम्स में जाता है, इसलिए पैसे पर थोड़ा सा स्टेबिलिटी मिलती है, आपको रिटर्न्स बहुत ज़्यादा फ्लक्चुएट नहीं होते हैं। तो दोस्तों यही आज की वीडियो का टॉपिक था कि जो hybrid funds हैं आपके लिए कौन सी कैटेगरी बढ़िया हो सकती है और hybrid mutual funds आखिर होते क्या हैं, कैसे ये काम करते हैं। उम्मीद करता हूं कि टॉपिक आपको पूरी तरह से क्लियर हुआ होगा। फिर भी कोई कंफ्यूजन हो आप मुझे कमेंट कीजिएगा, रिप्लाई मैं आपको ज़रूर करूंगा। बाकी दोस्तों रिकमेंडेशन नहीं है, केवल educational पर्पस वीडियो आप लोगों के लिए बनाया गया है, क्योंकि mutual fund का जो भी निवेश है वो बाजार जोखिमों के अधीन होता है। बाकी दोस्तों वीडियो पसंद आई हो लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा और मेरे चैनल पर अगर आप नए हैं इसको भी सब्सक्राइब आप ज़रूर कीजिएगा। नमस्कार।